क्यासे हैं आप लोग काफी अच्छे हैं आपका स्वागत करता हूं आपको प्रप्रशन बहुत अच्छे तरीकी से चल रही होगी जो एक्जाइम जैनुरी में होने वाले हैं इंकेस अफ एनी हेल्प इफ यू नीड यू नीड आस्क में दे कमेंट सेक्शन और साथी साथ आ के इस टापिक तक पहुंचेंगे हमारे वेबसाइट पर ये टापिक कहाँ मिलेगा मैं आपको बताते चलूंगा साथ ही साथ ये वीडियो में भी मैं डिसकस करूंगा तो ये सारी की सारी वीडिवोस जो हमारी यूटिउब के प्लेइस्ट में जो हैं वहां पे अपलोड ह जाएंगे, so it is very important कि आप हमारे playlist को check out कीजिए, अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो आप already YouTube पे हैं, YouTube में हमारे चैनल के नाम के उपर click कीजिए, वहाँ पे आपको playlist को option दिखेगा, playlist में जाएगे और आपको playlist सारी की सारी जो है inglo m.com की मिल जाएंगे, first year और second year दोनों क की उन सब के वीडियो को आपको watch करना है और अच्छे marks examination में इंशाल्ला आपके अच्छे आज आएंगे, ठीक है, तो आज का हमारा topic तक कैसे पहुंचना है, आपको commerceepartional.blogspot.com ये हमारा website का नाम है, इस website का आपको visit करना है, visit करने के बाद आपको igno m.com वाले tab के उपर click क करेंगे, नीची की तरफ आएंगे, आपको यहाँ पर igno के course से related, m.com का जो course है, उस information आपको मिल जाएगा, साथ ही साथ, m.com first year, second year की सारी की सारी courses के नाम आपको दीख जाएंगे, और बगल में YouTube lectures लिखा हुआ भी आपको मिल जाएगा, आप YouTube lectures के उपर अगर आप click करते है तो उस particular course के website, particular subject के website पे आप पहुँच जाएंगे, I mean particular subject के जो playlist होंगे, YouTube पे वहाँ पे आप पहुच जाएंगे, और वहाँ पे आपको धेर सारी videos मिलेंगे, ठीक है, और यह जो blue में जो है hyperlink create किया हुआ, आपको इसके उपर click करना है, अगर आपको notes website पे आ करके पढ़न नहीं है, जो questions important है, सिर्फ मैं उन्हीं को solve कर रहा हूँ, और जो YouTube अवेलेबल है, videos, playlist में, वो भी सारी important questions है, तो आप उन सब को पहले watch के देख लो, ठीक है, उसके बाद जो videos में upload करूँगा, उनको देखते रहो, कुछ questions अगर आपको important लगते हैं, तो यहां unit wise आ करके, click here, पर click करके, आप answers यहां से भी check करके पढ़ सकते हो, ठीक है, तो आज का हमारा topic स्टार्ट करते हैं, थोड़ा zoom in कर लेते हैं, है ना, थोड़ा zoom in कर लेते हैं, कि screen थोड़ा बड़ा हो जाए, आपको ठीक तरीक से समझ में आएगा, जी, यह हो गया, तो आज का हमारा topic भी य globalization का impact जो है, वो favorable है, या unfavorable है, यह इसके बारे में discuss करना है, यहां पर points के माधियम से मैंने आपका answer बताने की कोशिश की है, तो आएए देखते हैं, points में क्या है, है ना, points को पढ़ेंगे तो हमें automatic idea हो जाएगा, right, तो आएए फिर start करते है, effects of globalization on the world economy, सबसे पहला point है, the major effect of globalization is that, that the global economy is becoming more integrated day by day, तो integration जितना बैतरीन होगा, आपका काम जो है, वो भी बैतरीन तरीके से चलेगा, तो जो सबसे बड़ा impact है, globalization का वो यह है, कि जो global economy है, वो integrated होती जारी है, day by day, इसके फाइदे भी है, नुकसान भी है, बट integration होने से क्या होता है, कि आपका product जो हर जग the volume of world trade has grown at a faster rate than the volume of world output, और यह देखा गया है, जो world trade है, उसका जो speed है, वो ज्यादा है, world output है, उसके मुकाबले, इसका मतलब यह है, क्या है, जो world trade है, वो definitely favorable है आपकी economy के लिए, world trade एक तरह के से facilitate करता है आपकी economy को, तो यह बहुत तेजी से बढ़ रहा है, world output के मुकाबले म has been a trend of lowering the barriers to the free flow of goods, और एक trend है, जहां पर जो barriers create की जाते हैं by the countries, वो intentionally हो या फिर unintentionally हो, तो उसको भी एक तरीके से खत्म करने में सहायथा मिल रही है, with the help of globalization, जिसके, जिससे क्या फाइला हो रहा है, कि goods and services जहां है, या फिर जो capital है, वो country to country बहुत ही असानी से पहुँच पा कोई एक, suppose कोई country, कोई company है, जो कि इंडिया में किसी एक particular product को बेचती है, अब इंडिया ने अगर उस product के उपर band लगा दिया, तो वो company इंडिया में काम करी नहीं पाएगी, तो यहां पी यह barrier create हो गया, तो यह जो barrier उसको हटाना है, कि किसी भी तरह का band किसी को पर नहीं लोगों को allow करना है, ease of doing business का अपने नाम सुना होगा, इसका मतरब यही होता है कि barriers को हटाना ताकि good services का अलान परदान ठीक तरीके से हो सके, right, तो यह impact है globalization का, लोगों को देखो, सब को चाहिए कि उनकी economy बहतर हो, वो तभी possible हो पाएगा जब आप globalization को बढ़ावाद होगे, लेकिन साथ ही साथ आपको अपनी country के चो companies हैं, उनको भी strengthen करना का पी ज़्यादा हो जाता है, let's talk about the fourth number point, so it is foreign direct investment has been playing an important role in the global economy, आपको पता है कि FDI global economy में एक बहुत ही बड़ा important role play करता है, in order to become competitive, अगर आपको competitive बनना है, companies have started investing in overseas operations, अगर आपको competitive बनना है, तो आपको बहाँ बाहर की companies में investment करना पड़ेगा, और यह तभी possible हो पाई है, जब globalization होगा, तो globalization का positive impact ये भी है, कि हम अपने पैसों को बाहर invest कर रहे है, इंडिया में तो invest करी रहे हैं, आपको startup का नाम पता होगा, इंडिया में बहुत सारे startup ऐसे खुले हैं, जहां पे Tartas, Girlas, इन लोगों पाचवा number point है, global operations have led to the emergence of multilateral trading system, global operations के कारण जो है, multilateral trading system जो है create हुआ है, जिसके कारण से जो trading है वो बहुत ही आसान हो गई है, हैना currencies के बीच में trading आपको पता है गिए exchange value के कारण बहुत जादा दिक्कत होती है, बट एक ऐसा trading system create कर लिया गया है, I mean सारी चीज़ें जो है ब imports are penetrating deeper into the world's largest economies as well, और imports है, वो भी तकरीवन हर एक country में बढ़े हैं, globalization के कारण, क्यूंकि देखो बहुत सारी चीज़ ऐसी होती है, जो कि हमारी country में नहीं बनती है, तो उस case में हमें बाहर सी import करवाना परता है product को, अब suppose वो product हमारे लिए बहुत important है, और किसी तरह का barrier होगा globalization अगर नहीं होगा, तो हम उस product को इंडिया में मघवा नहीं पाएंगे, आपको दिक्कत होगी, right, so it is very important and यह चीज़ अपी हो भी रही है, कि imports जो है, वो बहुत रहे हैं, penetrate कर रहे हैं, लेकिन साथे साथ एक economy को better in बनाने के लिए, import के साथ साथ आपको अपको अपना export भी बढ़ाना होगा, ताकि आपकी country, दूसरी country के साथ competitive कर पाए, आपका GDP बैतर रहे है, तो यह सारी की सारी चीज़े जो है, penetrate करती है, आपकी economy को और आपकी economy को और बढ़ा बनाती है, right, साथवा number point है, the growth of world trade, foreign direct investment and import leads to more foreign competition in the domestic market, है ना, तो domestic market में यह जो FDI हो रहा है, या world trade हो होगा, है, है ना, क्योंकि अगर competition नहीं रहेगा, तो monopoly हो जाएगे, और monopoly हो जाएगे, तो consumer का नुकसान सबसे जादा होता है, क्योंकि एक company अपने हिसाब से, अपने products को बेचती है, उसके उपर price रखती है, तो यह एक issue है, right, तो यह बात होगी, साथवे number point के उपर ध्यान में आते हैं, तो सबसे बड़ा जो नुकसान है, वो यह होता है, कि domestic companies होती ही, जो कि same product को बना रही होती है, उनके लिए खतरा बढ़ जाता है, तो खतरा जब बढ़ने तो उस time पर government यहाँ पर help करती है, by way of giving them subsidies, जिससे वो जो है, अपने production capacity को बढ़ा पाएं, या वो जो ह compete कर पाएं, उन foreign players के साथ ले, है न, तो यह globalization का एक impact है, जो कि थोड़ा सा favorable भी है, क्योंकि इससे जो है competency बढ़ती है, domestic market में, लेकिन साथी साथी थोड़ा सा unfavorable भी है, क्योंकि इससे एक pressure भी बढ़ता है, है न, नवे number point की तरफ चलते हैं, sorry, 81 number point शूरी है हमसे, in order to compete with a foreign domestic, आचा यह हो गया, आचा नवे number point की तरफ चलते है, companies have started looking the world as a market for their product, है न, पहले गया होता था कि एक जब product बनाता था, कोई company जब product बनाती है, तो वो सोची थी कि हमारा market जो है, छोटा सा है, जैसे कि मैं अगर Bengal से हूँ, तो सपोज उसने सोचा कि मेरा market सिर्फ Bengal है, बट जीरे दिर उसको पता चला कि उसकी जो product है, उसका potentially वो इतना अच्छा है कि वो जो है, इंडिया में ही, बहुत सारे states में वो big सकता है, तो उसने अपने business को हर एक जगह पे expand के तो उसके product की demand और जादा बढ़ गई, है न, और बाद में क्या वाजब globalization हुआ, तो ये पता च करते हो, अगर वो लोग interested होंगे, तो definitely आपकी जो company है, और साथी साथ जो Indian economy है, उसको भी एक तरीके से boost मेलेगा, है न, तो company है जो है एक तरीके से start, उन्होंने start किया है, पूरे world market को अपने product को बेचने के लिए, मतलब उस तरीके से देखना, कि world market में भी हमारी भी कोई ज favorable, तो यह बहुत ही common हो गया, अभी आपको पता है कि इंडिया में बहुत सार investment आया है, Samson में कहा कि हम गुरदाओं में, I mean, गाजियाबाद में, I guess, आपनी factory लगाएंगे, जहां पे पांसचाए लोगों को job मिलेगा, जेकिन सबसे बड़ा बात है कि वो हमारी देश में क्य आसे ऐसे जगहों पे create कर रही है, जो कि उनके लिए favorable है, है ना, जहां पे उनको cost कम पढ़ेगा, उनके production अच्छी होंगे, है ना, तो यह globalization का एक impact है, इसे बहुत सारी countries को भी opportunity मिलती है, FDI उनको मिलता है, 11 number point है, opportunities have been increasing for the firms, जो मैंने आपको बात बही वही एक line में यहां ल होने में पूरी country में तगरीबन समय लग जाते था, plus worldwide होने में तो इसको बहुत ज़्यादा समय लगता था, लेकिन अभी चुकि बहुत ही चीज़ें integrated हो गई है, internet का भी जमाना है, लोगों के पास हर चीज़ अविलेबल है, तो जो भी innovations अभी recent में हुए है, वो सब बहुत ही आसाने से spread कर जा रहे हैं पूरे world में, इससे तगरीबन हरे country वो फाइदा हो रहा है, और यह possible सर्फ और सर्फ globalization के कारण ही हो पाया है, right, so these are the 12 benefits to 12 favorable topics that we have discussed in this particular video, I hope that आपको यह वीडियो काफी पसंदा आओगा, पसंदा आया है, तो please like, comment और share कर देना, और हाँ हमारे प् आपको एक्जाम देने वाले हैं, उनके लिए भी वीडियोस अफ्लोड होगी कुछी दिनों में, साधी साथ जो बीकॉम के जो जिनों ने अभी हाल में admission कराया, उनको पता है कि उनका जो course है, वो change हो गया, course का नाम जो है change हुआ है, तो उस course के नाम से एक नए तरीके से जो